आपने पिक्चर्स एड़ करनी है तो आपने यहां से कोई भी पिक्चर्स ले ले लिए जैसे यह पिक्चर इसको से उसी फोल्डर के अंदर आप सेव करना है एस टू डोट जे डी पी जे टीपी पिक्चर की शोर्ट फाहम होती है इसी जा मैं टैन पिक्चर्स ले डॉनलोड का रहा हूं हुआ है रहा पूम यह थे चेनी एलबिय करनी है आप अंदर्मार फाहरा है एक चाहिए है मैंने जो पिक्चर्स डॉनलोड की है अब हमने इन दो पिक्चर्स को हमने अपने आपने डोकुमेंट में हैड कैसे करना है यह मैं आप बाव को बताता हूँ आपने इसको पिक्चर को ओपनी करना आपने डोकुमेंट में चल जाना है आपने डोकुमेंट में चल जाए डोकुमेंट को ओपन करके राक लें आपने पिक्चर जों सी है ना इसको आपने यहां झाब रागने इससे नीचे आड़ करने है। नहीं हो एक फज्स्रा इप और एक्स्ट्राद देता हूं यहाँ पर और पिक्चट्र आड़ कर आकाना चाहते हैं। इसके पहले आपने अपने साइड में जाना है। अपने पिकैन आड़् कर लीये. तो पिक्चर के लिए हम बेसिक में जाएंगे बेसिक हो गया हमारा एल्जमेंट में हम जा रहे हूं यहां पर आपको सारी डिटेल दी हुई हुई है उन्होंने इमिज के लिए उसके नीचे देखें जब आपने यह डिटा लिया था एक्जाम्बल के तौर पर आपने लिंक लिया था तो लिंक के निचे ही आपको एक और फाइल नज़रा लगारी है जिसको हम कहते हैं इमेज यह इस फाइल को आपने कोपी कर लेने है कोपी अपने नोड़ पैड में चल जाना है कि यहां पर इसको स्पेस एक में पेस्ट कर देता हूं अब जो सी आपके इमेज है उसको यहां पर आपने लिख रहे हैं इमेज का नेम मैंने लिखा था एक ही लगा लू एस वान ठीक है आप कंट्रोल एस करूंगा और मैं इमेज में जाओंगा कि यह एस वान इमेज एड होगी है लेकिन मेरे शायद कोई मिस्टेक हुई है जिसकी वैसे भी ताकर एडिट नहीं हुई मैं फिर एगें देख लिता हूं हाँ मैं जाइक मिल गी है मैंने जी पीडी लिखा था जी डीपी लिखना था रूल एस दबार जाता हूं इदर इसको रिफ्रेश करता हूं अभी नहीं हुआ यह क्यों मैं पिक्चर में अपना नाम देखना हूं एस वन डॉट जी डीपी यहां पर एस वन डॉट जी डीपी नेम यह सेम है आज पर दो पिक्चर की है इसलिए ना रहा हूं यह पीचे डेल कर दाता हूं अब कर देखता हूं कुछ ना कुछ इस हुआ है मेरे वैसे जिसके वैसे यह नहीं हो रहा वन्ना हमारा काम कमद हो गया हुआ है अब इन लिंक्स के अंदर हमने भी एशू किया है यहां पर हमने वाउने टाले वह समय इदर से मारा लिंक शिरू होता है यह देखी यह क्रेक्ट लिंक्स शिरू है यह ना सिय वीडियो आपको फिरू है